कुछ google अपडेट्स होती हैं जिनके बारे में google बताता नहीं है, आती हैं जाती हैं, कुछ वेबसाइट्स को फील होता है, कुछ वेबसाइट्स को फील नहीं होता है। कुछ अपडेट्स होती हैं जिनके बारे में google अनाउंस करता है कि भाई ये ब्रॉड कोर अपडेट हमने रोल आउट करना शुरू कर दिया है और एक या दो हफ्ते में ये कंप्लीट हो जाएगा। बट रेयरली कभी कभार ऐसी अपडेट्स होती हैं जिनके लॉन्च होने से पहले google बताता है कि ये इस तारीख से अपडेट रोल आउट होना शुरू होगी। इस तरह के अपडेट्स के बारे में google सिर्फ टेक्निकल डॉक्यूमेंट नहीं लिखता है बल्कि पब्लिक अनाउंसमेंट भी करता है। इन अपडेट से seo इंडस्ट्री की डायरेक्शन चेंज हो जाती है। जैसे पांडा अपडेट थी, पेंगुइन अपडेट थी, वैसे ही आ रही है google की helpful content update. ये एक साइट वाइड सिग्नल होगा, मतलब कि अगर किसी वेबसाइट के 30-40% पर ये अपडेट लागू होती है, उस अपडेट से अफेक्ट हो रहे हैं, तो बाकी के 70% पेजेस का भी ट्रैफिक डूब जाएगा। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ये helpful content update क्या है, ये किस तरह की वेबसाइट्स को अफेक्ट करेगी, इसका क्या असर होगा और क्या इसके लिए आपको अपनी वेबसाइट में कुछ चेंजेस करने चाहिए। Hello everyone, I am Amit Tiwari from Tiwari dot net और आज के वीडियो में हम google की आने वाली helpful content update को डिस्कस कर रहे हैं। जैसे हम आपको Google सर्च इंजन के नए नए अनाउंसमेंट्स के बारे में नोटिफाई करते रहते हैं, वैसे ही आज के वीडियो के स्पॉन्सर Notix आपकी वेबसाइट के विजिटर्स को आपके अनाउंसमेंट्स, ऑफर्स और डील्स के बारे में नोटिफाई कर सकते हैं। Notix एक स्मार्ट पुश नोटिफिकेशन सर्विस है जो आपको अपनी वेबसाइट के विजिटर्स को री एंगेज करने की फैसिलिटी देती है। आप अपनी ऑडियंस को जियो टारगेट कर सकते हैं, डिवाइस टारगेट कर सकते हैं, कैंपेन सेगमेंट बना सकते हैं। सो Notix को यूज करके आप अपने ऑफर, डील्स और नॉर्मल नोटिफिकेशन भेज सकते हैं। Link is in description. And yes, notification का एक फ्री प्लान है, पेड प्लान है एंड एक मोनेटाइज प्लान भी है जो आपको अपने ट्रैफिक को मोनेटाइज करने का फीचर देता है। So go check it out, link is in description. इस वीडियो के चार हिस्से होंगे। नंबर एक, इस अपडेट की जरूरत क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है, ये हम जानेंगे। नंबर दो, इस अपडेट का मतलब क्या है, क्या है हेल्पफुल कंटेंट एग्जैक्टली। नंबर तीन, किस तरह की वेबसाइट्स को इससे नुकसान होने वाला है। और नंबर चार, अगर आपकी वेबसाइट इस अपडेट से अफेक्टेड हो चुकी है तो आपको क्या करना चाहिए। सो, जो लोग अभी इस फील्ड में नए आए हैं उन्हें शायद इस बारे में कम पता हो, लेकिन अर्ली टू थाउजेंड्स के जो साल थे 2001, 2, 4, 5 में, वहाँ पर सीन कुछ ऐसा होता था कि आर्टिकल स्पिनर सॉफ्टवेयर बहुत यूज़ किए जाते थे, जिसमें आप एक आर्टिकल क्रिएट करके देते थे और वो सॉफ्टवेयर वर्ड्स के सिनोनिम्स को यूज़ करके, सेंटेंसेस को आगे पीछे करके एक नया सा दिखने वाला आर्टिकल तैयार कर देता था। इस तरह के कंटेंट का कोई मतलब नहीं होता था, कोई सेंस नहीं बनता था, कईयों के कंटेंट को तो पढ़ने लायक भी नहीं कहा जा सकता था। सो वेबसाइट के कंटेंट की क्वालिटी को बचाने के लिए google ने 2011 में पांडा अपडेट को लॉन्च किया, जिससे इस तरह के कंटेंट को यूज करने वाली वेबसाइट्स को पीनलाइज किया गया। उस वक्त जो seo फील्ड में थे उन्होंने सबक सीख लिया, लेकिन जैसे होता है हर फील्ड में धीरे धीरे चीजों को लोग भूलने लगते हैं। बीते 10 साल में वेबसाइट्स के कंटेंट को लेकर नए ट्रेंड्स आ गए हैं। आर्टिकल स्पिनिंग की जगह एआई कंटेंट आ गया है। लोगों ने कीवर्ड डेंसिटी के नए सेफ परसेंटेज ढूंढ लिए हैं और 1500 वर्ड या 2000 वर्ड या 2500 वर्ड के कंटेंट की सलाह दी जाने लगी है। एक एच वन होगा, दो एच टू होंगे, चार एच थ्री होंगे, परिवार सुखी होगा, टाइटल में कितना कंटेंट यूज किया जाना चाहिए। इन सब के जो अपने फेक कॉन्सेप्ट हैं वो सब आ गए हैं, कंक्लूजन में किस टाइप का लिखना चाहिए, ये ट्रिक आ गई मार्केट में, जिससे वेबसाइट की रैंक जो है उसको बढ़ाने के दावे किए जाने लगे। बट इस पूरी प्रोसेस में जो वेबसाइट विजिट करने वाला है वो कहीं भी नहीं होता है, उसके बारे में कोई नहीं सोच रहा। वेबसाइट्स का एक बहुत बड़ा परसेंटेज ऐसा है जो सिर्फ इसलिए बनाई जाती हैं ताकि वो रैंक करें, यूजर आए, एड इंप्रेशन हो, क्लिक हो जाए गलती से और रेवेन्यू हो जाए। इस टाइप की साइट्स को हटाने के लिए google इस अपडेट को ला रहा है 2022 में पांडा अपडेट के 11 साल बाद, जिसको नाम दिया गया है helpful content update. Google ने जो टैगलाइन दिया है इस अपडेट के अनाउंसमेंट को वो है more content by people for people in search. क्या मतलब हुआ इसका कि google seo के लिए लिखा हुआ कंटेंट सर्च रिजल्ट से हटाना चाहता है। जो कंटेंट सिर्फ इसलिए लिखा गया है, सिर्फ इसलिए पब्लिश किया गया है ताकि ये रैंक करेगा google में, उसे google हटाने वाला है इस अपडेट में। google यूनिक कंटेंट नहीं डिमांड कर रहा है, फ्रेश कंटेंट भी डिमांड नहीं कर रहा है। काफ़ी लोग इस चीज़ के बारे में पूछते हैं कि उनका कंटेंट बिल्कुल यूनिक है, उन्होंने खुद लिखा है, फिर भी इंडेक्स नहीं हो रहा है। तो इस तरह के क्वेश्चंस को भी आंसर करेंगे हम आज के वीडियो में। तो जैसा कि इस अपडेट का नाम है helpful content update, तो आखिर google किस तरह के कंटेंट को हेल्पफुल मानता है? नंबर एक, आप जो भी कंटेंट लिखें उसकी नॉलेज आपको होनी चाहिए, उसका एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए, आपको दूसरे सोर्स से पढ़कर कंटेंट नहीं लिखना है। लाइक like, काफ़ी लोग टेक ब्लॉग्स बनाते हैं और ऐसे ही एक ब्लॉग ओनर ने मुझे रिसेंटली जो प्रोडक्ट रिव्यूज़ अपडेट आई थी उसके बाद ईमेल किया था कि आखिर हम कितने प्रोडक्ट्स को खरीद सकते हैं और ओरिजिनल रिव्यू कर सकते हैं। नाउ प्रॉब्लम यहीं से शुरू हो जाती है। ब्लॉग बनाने वाले के ऊपर प्रेशर है कि मैं प्रोडक्ट खरीद नहीं सकता हूँ, लेकिन मुझे ये रिव्यू लिखना है बिकॉज इस पर व्यूज़ आ सकते हैं, ये रैंक कर सकता है। सो आप किसी और के रिव्यू को पढ़ते हैं, उसकी फोटो को लेते हैं और फिर पेज रेडी कर देते हैं। बट google के लिए एक प्रॉब्लम है बिकॉज आपने प्रोडक्ट को यूज़ नहीं किया है। सो आपका जो कंटेंट है वो हेल्पफुल नहीं है, वो यूनिक नहीं है। आपका उस कंटेंट को लिखने का पर्पस है सिर्फ अपनी साइट पर एक और पेज पब्लिश करना और ट्रैफिक जनरेट करना। सो आपको ऐसे टॉपिक पर कंटेंट क्रिएट करने की जरूरत है जिसकी आपको नॉलेज हो, जिसका एक्सपीरियंस हो। नंबर दो, आपकी वेबसाइट का एक खास पर्पस होना चाहिए। सिर्फ इसलिए वेबसाइट मत बनाइए कि बस एडसेंस से इनकम जनरेट करनी है, चाहे जैसे हो, चाहे जिस टॉपिक पर वेबसाइट बनाकर हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी वेबसाइट एक डेंटिस्ट के बिजनेस के लिए है तो वेबसाइट का पर्पस क्या है? अपने डेंटल क्लिनिक के बारे में बताना, आपकी क्या सर्विसेज हैं, आपकी क्या फैसिलिटीज़ हैं, क्या फैसिलिटीज़ आपकी क्लिनिक में मिलती हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में बताना। या फिर आपका अगर कोई ब्लॉग है, लाइक सर्च इंजन लैंड एक ब्लॉग है जिसका पर्पस क्या है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन या फिर सर्च इंजन मार्केटिंग के बारे में न्यूज़ को पब्लिश करना। ये सर्च इंजन लैंड ब्लॉग का पर्पस हो गया, राइट। बट देन काफ़ी सारे ब्लॉग्स ऐसे होते हैं जिसमें टूरिज्म से रिलेटेड आर्टिकल्स भी हैं, न्यूज़ भी है, हेल्थ रिलेटेड आर्टिकल्स भी हैं, टेक रिलेटेड आइटम्स भी हैं, फैशन रिलेटेड न्यूज़ भी हैं। सो इस तरह की साइट्स का पर्पस क्या होता है? ट्रैफिक जनरेट करना, right. I mean of course अगर आपके पास 15-20 लोगों की टीम है जो अलग-अलग फील्ड में काफ़ी नॉलेज रखती हैं, तो भी जो आपका पर्पस है इस साइट को लेकर वो सिर्फ और सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ को लेके आना है ताकि उससे आपकी एड रेवेन्यू हो। सो इस तरह की वेबसाइट्स का कोई अपना पर्पस नहीं होता, ये सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक गेन करने के लिए बनाई जाती है। नंबर तीन, आपको अपनी वेबसाइट के विजिटर्स को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देनी है, उसको सेटिस्फाई करना है। ये पॉइंट फर्स्ट दो पॉइंट से ही कनेक्टेड है, बिकॉज अगर आपको अपने फील्ड की इन्फॉर्मेशन है सीरियसली तो ही आप अपने यूजर को पूरी इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। अगर आपने प्रोडक्ट खुद से यूज़ किया है तो ही आप एक डिटेल्ड आर्टिकल लिख पाएंगे कि आपकी वेबसाइट के विजिटर को सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर यूज़र को आपकी वेबसाइट पर आने के बाद कोई खास इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है और वो दूसरी वेबसाइट पर भटकता घूम रहा है तो फिर आपकी वेबसाइट को सर्च रिजल्ट्स पर आने की क्या ज़रूरत है। तो अपने कंटेंट को डिटेल्ड बनाइए, ऐसा लिखिए कि आपके यूज़र की प्रॉब्लम आपके पेज पर आने के बाद सॉल्व हो जाए। नंबर चार, अपने कंटेंट में प्रोडक्ट रिव्यू अपडेट में जो गाइडलाइंस दी गई थी उनको आप फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उसको फॉलो करना ज़रूरी है। हमने दो वीडियोस में इन गाइडलाइंस पर काफ़ी सारी बातें की हैं, इन्हें आप देख सकते हैं, इनके लिंक आपको टॉप राइट कॉर्नर में दिखाई दे रहे होंगे। नाउ ये चार पॉइंट्स बताते हैं कि हेल्पफुल कंटेंट क्या हो सकता है। अब देखते हैं कि google इस अपडेट में किस तरह की वेबसाइट्स को पनिश करने वाला है। नंबर एक, बल्क में जो कंटेंट बनाया जाता है, एआई कंटेंट जो आजकल काफ़ी शोर मचा रहा है। आपका टूल चाहे जिस नाम का हो, लेकिन अगर आप किसी भी टूल से आर्टिकल लिखकर उसे यूज़ कर रहे हैं अपनी वेबसाइट में, तो इस अपडेट से आपको गंभीर संकट है। नंबर दो, अगर एक ही वेबसाइट में आप बहुत सारे अलग-अलग टाइप के टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं, like travel, tech, fashion, food, politics, sports, game, सब कुछ अगर आपकी वेबसाइट पर भरा हुआ है तो आपकी वेबसाइट को google पनिश कर सकता है इस अपडेट के जरिए। नंबर तीन, कॉपी पेस्ट ब्लॉग्स जिनकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, शायरी, love calculator, privacy policy generator, job announcement, इस टाइप के ब्लॉग्स बनाए जा रहे हैं जिनमें मे बी आप कंटेंट को खुद से रीराइट कर रहे हो, बट वो भी इस अपडेट में पकड़े जा सकते हैं। अगर आप अपनी साइट में कुछ एक्स्ट्रा कंटेंट दे रहे हैं, एक्स्ट्रा एडिशन दे रहे हैं जो रियली में यूजफुल है, मे बी आपने खुद से कुछ एनालिसिस किया है, आपने पढ़ के स्टडी करके अगर आपने कुछ और नई चीज़ निकाली है, फिर अगर आप उसे अपनी वेबसाइट में प्रेजेंट कर रहे हैं तो एक अलग बात है। अदरवाइज इस टाइप के जो जनरल पर्पस ब्लॉग हैं जो सिर्फ और सिर्फ एडसेंस के लिए बनाए जा रहे हैं, वो इस अपडेट में पकड़े जा सकते हैं। नंबर चार, अगर आप क्लिक बेट यूज़ कर रहे हैं आर्टिकल्स में, आपने आर्टिकल के टाइटल में लिख दिया है कि five home made cure for cholesterol control, but then article में वही पाँच छः घरेलू नुस्खे हैं जो बाकी सारी वेबसाइट्स पर हैं, तो आपकी वेबसाइट इस अपडेट से अफेक्टेड होगी। नंबर पाँच, अगर आप अपने कंटेंट को ज़बरदस्ती खींच रहे हैं कि वो पंद्रह सौ या दो हज़ार वर्ड्स का हो ही जाए, तो भी google की ये अपडेट आपकी वेबसाइट को नुकसान पहुंचाएगी। नाउ इस अपडेट की दो खास बातें हैं। नंबर एक, ये साइट वाइड अपडेट होगी, मतलब कि मान लीजिए कि आपकी वेबसाइट पर एक हज़ार पेजेस हैं और इनमें से तीन सौ पेजेस पर आपने एआई जनरेटेड कंटेंट को यूज़ किया हुआ है, इस कंटेंट को पोस्ट किया हुआ है, तो google सिर्फ इन तीन सौ पेजेस को सर्च से नहीं हटाएगा बल्कि बाकी सात सौ पेजेस को भी सर्च रिजल्ट से हटा देगा। उर्दू का शेर है, लम्हों ने सज़ा की, सदियों ने ख़ता पाई। अगर google को आपकी वेबसाइट के कुछ पेजेस पर इस अपडेट के वायलेशन में कंटेंट मिलता है तो पूरी वेबसाइट को पनिश करेगा। नंबर दो, इस अपडेट से मैनुअल पेनल्टी नहीं मिलेगी, ये एल्गोरिथम बेस्ड ऑटोमेटिक अपडेट है। google सिस्टम जिस भी वेबसाइट को पकड़ेंगे उसे पेनलाइज करेंगे ऑटोमेटिकली। ये अपडेट कॉन्टिन्यूसली रन करती रहेगी। सो आगे भी जब भी कोई नई वेबसाइट आ रही है, पुरानी वेबसाइट आ रही है, जिस पर भी ये एआई जनरेटेड कंटेंट या लो यूजर सेटिस्फैक्शन वाला कंटेंट पब्लिश किया जाएगा, ये अपडेट उस वेबसाइट को सर्च रिजल्ट्स पेज से हटा देगी। ये अपडेट अगले हफ्ते से रोल आउट होना शुरू होगी और दो हफ्ते में कंप्लीटली रोल आउट होगी। अगर आपकी वेबसाइट पर एआई जनरेटेड कंटेंट है या बहुत अलग-अलग टाइप के कंटेंट को आपने पब्लिश किया है बहुत सारे टॉपिक्स को कवर करने के लिए, तो इसे जल्दी से जल्दी हटाने का काम अभी शुरू करें। इस अपडेट के रोल आउट होने के बाद अगर google आपकी वेबसाइट को पकड़ता है तो फिर कंटेंट हटाने के बाद भी कई महीने का टाइम लग जाएगा इस अपडेट से रिकवर होने में आपकी वेबसाइट को। अगर आप इस वीडियो को कुछ महीनों के बाद देख रहे हैं या कुछ हफ्तों के बाद देख रहे हैं, ये अपडेट रोल आउट हो चुकी है और आपको लगता है कि आपकी वेबसाइट इस helpful content update से अफेक्टेड हुई है, तो अपनी वेबसाइट से ख़राब कंटेंट को हटाइए और कंटिन्यूसली अच्छा कंटेंट पोस्ट करते रहिए। इस अपडेट का असर हट जाएगा, बट कुछ महीनों का टाइम लग सकता है। सो ये था एक क्विक ओवरव्यू आने वाली सुनामी का, जिसका नाम है helpful content update. अभी आपके पास एक वीक का टाइम है, अपनी वेबसाइट के कंटेंट को ध्यान से, बहुत ध्यान से ऑडिट करिए और जो भी ख़राब कंटेंट है, एवं रैंडम जनरेटेड कंटेंट लिखा हुआ है, एआई जनरेटेड कंटेंट है, उसे हटा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में जल्दी ही। Thank you so much for watching this video. My name is Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.